Hello everyone, this is Ram Bishnoi and you are watching Geography Guru. आज के इस एपिसोड में, इस वीडियो में हम क्या बात करेंगे, आज हम बात करने वाले हैं क्लास टेंथ Geography की और कंटिन्यू रखेंगे हमारी class tenth SST social science की Most Important Questions की सीरीज को। एज you know that, जैसे कि आप सभी को पता है कि ये जो हमारी सीरीज है, इस सीरीज में हम क्या करें, इस सीरीज में हम चैप्टर वाइज जितने भी आपके Most Important Questions बनते हैं उन क्वेश्चंस को हम ईजी लैंग्वेज में सिंप्लीफाई करके आपके साथ शेयर करते हैं। ये सीरीज़ आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है, बहुत मायने रखने वाली है, क्योंकि इस सीरीज़ में हमने उन सभी टॉपिक के ऊपर फोकस किया जो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। अब देखिए, सिंपल सा एक क्वेश्चन आपके माइंड में आ रहा होगा कि भैया ये Most Important Questions होते कौन से हैं, कहाँ से लेकर के आते हो। देखिए, सिंपल सा फंडा है कि इसमें हम, ये जो हमारी सीरीज है इसमें हम थ्री टाइप के क्वेश्चंस को इंक्लूड करें। तो सिंपल सा फंडा ये कि कोई भी सब्जेक्ट लगा लीजिए, किसी भी क्लास का सब्जेक्ट लगा लीजिए, चाहे वो टेंथ क्लास हो, चाहे वो नाइन्थ हो, इलेवंथ हो या ट्वेल्थ क्लास हो, ओके, हर सब्जेक्ट में, चाहे वो SST हो, इंग्लिश हो, मैथ्स हो या फिर साइंस हो, थर्टी परसेंट कुछ ऐसे टॉपिक होते हैं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट होते हैं, जो चैप्टर के थीम को या कंसेप्ट को कवर करते हैं, ओके। और ये जो थर्टी परसेंट टॉपिक होते हैं, इन्हीं से रिलेटेड आपके बोर्ड एग्जाम में सेवेंटी फाइव परसेंट क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ओके। जिसको ये समझ में आ जाए ना कि ये थर्टी परसेंट टॉपिक्स है वो सबसे इंपॉर्टेंट है, तो समझ लो कि स्कोर करना बिल्कुल आसान होता है, हलवा होता है। यानी कि टेंथ क्लास में स्कोर करना कोई बड़ा बात नहीं है कि ऐसा नहीं कि हमें बड़ा तीर मारना है, ऐसा कुछ नहीं करना। सिर्फ आपको ये समझना है कि वो थर्टी परसेंट टॉपिक्स कौन से हैं। अब देखिए, उन थर्टी परसेंट टॉपिक से रिलेटेड रहेंगे सेवेंटी फाइव परसेंट क्वेश्चंस। उसके बाद जो वैल्यू बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं वो भी कई बार इन्हीं टॉपिक से ही रिलेटेड होते हैं। इट मीन्स दैट नाइन्टी परसेंट तक का जो आपका पार्ट होता है, स्कोर अगर आपको करना है तो वो थर्टी परसेंट टॉपिक से ही हो जाता है। तो सबसे पहले हमने फोकस किया इसी टाइप के उन टॉपिक्स के ऊपर जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, यानी कि कुछ क्वेश्चंस जो इन टॉपिक से रिलेटेड बनते हैं उनको हमने इस सीरीज में इंक्लूड किया। उसके बाद बात आती है सेकंड टाइप के जो क्वेश्चंस इस सीरीज में रहेंगे वो रहेंगे जो आपके बोर्ड एग्जाम में रिपीट होते रहते हैं। कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जो पेपर सेटर होते हैं, उनके माइंड में बने रहते हैं, हर बार उन्हीं को रिपीट कर देते हैं, लैंग्वेज थोड़ी बहुत ऊपर नीचे हो जाती है, तो उन क्वेश्चंस को भी मैंने हमने आ, मतलब इस सीरीज़ में इंक्लूड कर लिया है। थर्ड टाइप के क्वेश्चंस हैं जो अभी रिसेंट ट्रेंड या पैटर्न की बात की जाए CBSE की, तो उसमें वैल्यू बेस्ड क्वेश्चंस के ऊपर भी अच्छा खासा फोकस किया जाता है, तो उनको भी हमने इंक्लूड किया। यानी कि ये जो आपकी सीरीज़ है ये फुल प्रूफ सीरीज़ है, आप इसके ऊपर कंप्लीटली मतलब ट्रस्ट कर सकते हो, इसके साथ जा सकते हो। अगर आपका टारगेट है नाइन्टी फाइव परसेंट के आसपास तो आप इस सीरीज़ के थ्रू ईजिली स्कोर कर पाओगे। आज हम क्या करने वाले हैं, आज का हमारा चैप्टर रहेगा क्लास टेंथ जियो का सेकंड चैप्टर है Forest and Wildlife Resources। इस चैप्टर की बात करें तो यूँ तो काफ़ी ईजी सा चैप्टर है, इसके जितने भी कंसेप्ट हम डिस्कस करने वाले हैं इसमें से सेवेंटी फाइव परसेंट कंसेप्ट है वो ऑलरेडी आप पढ़ चुके हो। कहाँ पे आपने स्टडी किया था, क्लास नाइन्थ जियो का एक चैप्टर था नेचुरल वेजिटेशन, तो उसमें यही कंसेप्ट डिस्कस किए थे हमने, ओके।
और एक और चीज़ कि ये चैप्टर और ज़्यादा शॉर्ट हो गया, अभी जो न्यू NCERT की बुक है तो उसमें से कुछ पार्ट है इसका रिमूव कर दिया गया, यानी कि और ज़्यादा ईजी रहने वाला है। लेट्स बिगिन, चलिए शुरुआत करते हैं हम आज के इस वीडियो की। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे इस चैप्टर से related most important one marker question. After that we will discuss the two marker, three marker and the five marker question. तो इसमें देखिए फर्स्ट हमारा क्वेश्चन रहेगा, which state has the largest area under the permanent forest. जो पहला हमारा क्वेश्चन है कि कौन सा स्टेट है जिसमें सबसे ज़्यादा परमानेंट फॉरेस्ट मिलते हैं। देखिए फॉरेस्ट की कैटेगरीज की बात हम करने वाले हैं, थ्री मार्कर में करेंगे, यहाँ पे हम ज़्यादा डीप में नहीं जाएंगे। तो हमसे सिंपल सा क्वेश्चन पूछा गया कि परमानेंट फॉरेस्ट जो है वो सबसे ज़्यादा कौन से स्टेट में, परसेंटेज की बात नहीं कर रहे हैं, यहाँ पे बात की जा रही है टोटल एरिया की स्टेट में सबसे ज़्यादा है, तो उसका करेक्ट आंसर आपका रहेगा मध्य प्रदेश। ओके, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। उसके बाद सेकंड क्वेश्चन है, when and in which state was the program of joint forest management first adopted. हमें बताना है कि वो कौन सा स्टेट है और कब सबसे पहले जॉइंट फॉरेस्ट मैनेजमेंट प्रोग्राम है वो लॉन्च किया गया था। जे एफ एम भी इसको, अ, मतलब इस टाइप से भी इसको यूज़ कर लिया जाता है। तो सबसे पहले ये J F M joint forest management programme है कब और कहाँ लॉन्च किया गया था ये हमें बताना है। तो करेक्ट आंसर रहेगा इन 1988 इन उड़ीसा, यानी कि 1988 में उड़ीसा में सबसे पहले इस प्रोग्राम को अडॉप्ट किया गया था। ये देखिए ये प्रोग्राम क्या है, देखिए, अ, सिंपल सी चीज़ ये है कि अगर हम इन्वायरमेंट कंजर्वेशन करना चाहते हैं तो ये गवर्नमेंट लेवल की बात नहीं है, इसमें लोगों को इन्वॉल्व होना पड़ेगा, कम्युनिटी को इन्वॉल्व होना पड़ेगा। तो कम्युनिटी की इन्वॉल्वमेंट के लिए जॉइंट फॉरेस्ट मैनेजमेंट प्रोग्राम है वो लॉन्च किया गया था और सबसे पहले ये लॉन्च किया गया था उड़ीसा में इन 1988 में। Now let's move to the next one. Next जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, थर्ड क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया, थर्ड हमारा क्वेश्चन है, what is the share of India in the total number of species in the world. हमें बताना है भाई हमारे यहाँ पे वाइल्ड लाइफ है वो काफ़ी ज़्यादा डाइवर्स है। ओके, यानी कि अलग-अलग टाइप के जो अगर हम बात करें माइक्रो ऑर्गेनिज्म से लेकर के एलिफेंट तक के, यानी कि इस टाइप की वाइल्ड लाइफ की कैटेगरीज हमारे यहाँ पे मिलती है। हमें यहाँ क्या बताना है, हमें बताना है कि कितना परसेंटेज हमारे यहाँ पे मिलता है। तो देखिए बायोडाइवर्सिटी की अगर बात करें तो हम काफ़ी ज़्यादा डाइवर्स है उसमें, तो नियर अबाउट 8% के आसपास जो शेयर है टोटल जो वाइल्ड लाइफ है उसका, तो वो अकेले इंडिया में मिलता है। That shows that how much biodiverse we are, कि हम कितने डाइवर्स हैं इन चीज़ों में। ओके, उसके बाद नेक्स्ट है हमारा फोर्थ क्वेश्चन है, what is the approximate number of species of animal found in India. हमें बताना है कि इंडिया में लगभग कितने टाइप के एनिमल्स मिलते हैं, लगभग अप्रोक्सीमेट हमें बताना है। तो अप्रोक्सीमेटली अगर बात करें तो नियर अबाउट 90,000 टाइप। देखिए कुछ बुक्स में NCERT में 89 भी दिया गया, लेकिन अभी जो लेटेस्ट अपडेटेड आ रही है उसमें 90,000 दिया गया, तो आप नियर अबाउट 90,000 के आसपास आओगे। ओके, उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, फिफ्थ क्वेश्चन दिया गया है, फिफ्थ हमारा क्वेश्चन रहेगा, there are how many flowering plants in India. कि इंडिया में कितने टाइप के फ्लावरिंग प्लांट्स से मिलते हैं, तो है नियर अबाउट 15,000। ओके, इतनी वैरायटीज़ है वो इंडिया में मिलती है, अकेले इंडिया में मिलती है।
Now let's move to the next one. Next जो हमारा सिक्स्थ क्वेश्चन रहेगा, which state have less than 10% of their area under forest, कि कौन सा स्टेट है जहां पर 10% से कम फॉरेस्ट एरिया रह गया है। तो देखिए हमें एक या दो स्टेट के एग्जांपल देने, तो उसमें पंजाब एंड हरियाणा का आप एग्जांपल दोगे। हरियाणा की बात करें तो यहाँ पे 3.6% के आसपास जो एरिया है वो फॉरेस्ट कवर में आता है, और पंजाब की बात करें तो यहाँ पे भी लेस देन 10% है। ओके, उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, सेवन्थ क्वेश्चन दिया गया वन मार्कर में। सेवन्थ हमारा क्वेश्चन रहेगा, name any two movements which were launched by local communities for the protection of forest and wildlife. Important है ये, यानी कि हमें दो मूवमेंट्स के नाम बताने जो कि लोकल कम्युनिटीज़ ने लॉन्च किए हैं और किसके लिए लॉन्च किए हैं, for the protection of the wildlife and the forest. Okay, तो ये रहेंगे Chipko movement in Uttarakhand and Beej Bachao Andolan. ये दो मूवमेंट रहे हैं जो कि, अ, हिली एरिया में हिमालयन रीजन में लॉन्च किए गए थे। चिपको मूवमेंट की बात करेंगे तो इसको अगर थोड़ा सा और डीप हिस्ट्री में जाएं तो इसकी शुरुआत है वो राजस्थान में बहुत पहले से हो चुकी थी। ओके, तो ये दो मूवमेंट है जो लोकल कम्युनिटीज़ ने लॉन्च किए थे और किसके लिए, फॉर द प्रोटेक्शन और the conservation of the forest and the wildlife. Now let's move to the next one. Next जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, एट्थ क्वेश्चन है, Lepcha folk songs are associated to which state of India. Lepcha जो फोक सॉन्ग है वो कौन से स्टेट से रिलेटेड है, तो ये है वेस्ट बंगाल से related. Now let's move to the next one. Next जो हमारा क्वेश्चन रहेगा question number 9, in which year the Indian wildlife protection act was implemented. हमें बताना है कि जो इंडियन वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है वो कब लागू हुआ था, तो इसका करेक्ट आंसर रहेगा 1972 में। अगर आप लास्ट 10 ईयर के क्वेश्चन पेपर को चेक करोगे तो उसमें आपको 3 टू 4 टाइम्स ये क्वेश्चन दिखाई देगा और इस बार भी होना चाहिए। ओके, उसके बाद नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन रहेगा टेंथ क्वेश्चन है, when was the project tiger launched in 1973। ये आपका करेक्ट आंसर रहेगा। देखिए Indian wildlife protection act जब लेकर के आई थी तो इसका मतलब था कि गवर्नमेंट थोड़ी सी अवेयर हुई थी कि हाँ कि हमें कंजर्व करना है फॉरेस्ट को, कंजर्व करना है वाइल्ड लाइफ को, ठीक। उसके बाद उन्होंने कुछ और प्रोग्राम लॉन्च किए थे, यानी कि अगर कभी कंफ्यूजन हो जाए कि पहले कौन सा होता तो 1972 में Indian wildlife protection act है वो इम्प्लीमेंट हुआ था और उसके बाद प्रोजेक्ट टाइगर है वो लॉन्च किया गया था। इसमें फोकस किया गया था स्पेशली टाइगर के ऊपर कि उसको हमें कंजर्व करना है, प्रोटेक्ट करना है। ओके, उसके बाद नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन रहेगा, इलेवंथ क्वेश्चन दिया गया। इलेवंथ क्वेश्चन है, व्हाट इज बायोडाइवर्सिटी। बायोडाइवर्सिटी क्या है ये हमें बताना है। देखिए it is the sum total of all living और sum total of the all the varieties of species of plants, animals and the micro organism living on the earth. कि biodiversity is the combination of two words. देखिए दो वर्ड से मिलके बना है, बायो प्लस डाइवर्सिटी।
Bio means living organism, okay, diversity means various types, okay. तो एक कोई भी पर्टिकुलर एरिया लगा लीजिए, वहाँ पे जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म मिलते हैं उसे हम कहेंगे बायोडाइवर्सिटी। ओके, फॉर एग्जांपल अगर हम दिल्ली का एग्जांपल लें तो total number of living organism found in the Delhi, that is the biodiversity of Delhi. Okay, तो इसको आप इजी तरीके से बता सकते हो कि biodiversity is the combination of two words, bio means living organism and diversity means the varieties. Okay, so the uh, total varieties of the living organism found in a particular region is known as the biodiversity of that particular region. Okay, उसे हम बायोडाइवर्सिटी कहेंगे, हिंदी में कहेंगे जैव विविधता, यानी कि जीवों की विविधता। क्लियर। उसके बाद नेक्स्ट है हमारा ट्वेल्थ क्वेश्चन है, what is I U C N. I U C N क्या है? I U C N stands for International Union for Conservation of Nature and the Natural Resources. Okay, एक ऑर्गेनाइजेशन है ये, तो इसकी फुल फॉर्म हमें अच्छे से पता होनी चाहिए। तो I U C N is an organisation, it stands for International Union for Conservation of Nature and Natural Resources. उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, थर्टींथ क्वेश्चन है यहाँ पे वन मार्कर में, that is the last question of one marker. इसमें रहेगा कि name the tiger reserve which is seriously threatened by the dolomite mining activity. कि हमें एक टाइगर रिजर्व का नाम बताना है जिसके लिए बड़ा खतरा पैदा हो गया है, किसके कारण? डोलोमाइट माइनिंग एक्टिविटीज़ के कारण। तो वो है Buxa tiger reserve, it is in West Bengal. Okay, तो ये रहेंगे इस चैप्टर के most important one marker question. Now let's move to the next segment, और नेक्स्ट सेगमेंट में हम डिस्कस करेंगे इस चैप्टर से related most important two and three marker question. तो इसमें फर्स्ट हमारा क्वेश्चन रहेगा, how are how are forest classified under the different categories. हमें बताना है कि जो फॉरेस्ट है उनको अलग अलग कैटेगरीज में क्लासीफाई किया गया है बाय द इंडियन गवर्नमेंट। तो हमें बताना है कि हाउ दीज आर क्लासीफाइड, इनको कैसे क्लासीफाई किया गया है। So the forest are classified under the three categories, तीन कैटेगरीज में उनको क्लासीफाई किया गया। First one is the reserve forest. Okay, सबसे पहले reserve forest, these are the most important one, सबसे इंपॉर्टेंट यही है। More than half of the total forest, यानी कि आप नियर अबाउट फिफ्टी कह सकते हो, more than the half of the total forest hand has been declared as the reserve forest. Okay, यानी कि जितने भी फॉरेस्ट है उसका लगभग फिफ्टी परसेंट है वो रिजर्व फॉरेस्ट वो डिक्लेयर किया गया। They conserve forest and wildlife resources and are regarded as the most valuable. यानी कि सिंपल सी लैंग्वेज में आप लिख दोगे कि the Indian government has classified the forest into the three categories. First one is the reserve forest, these are the most important one and more than fifty percent forest falls under this category. पचास परसेंट से ज़्यादा जो फॉरेस्ट है हमारे इस कैटेगरी में आएंगे। Okay, and any movement is not allowed in this type of the forest, यानी कि किसी भी टाइप की movement, the cutting of the plants and hunting etcetera completely यहाँ पे बैन है, कोई भी कुछ भी हरकत है वो अलाउड नहीं है यहाँ पे।
उसके बाद सेकेंड है protected forest. Protected forest are the second most important forest and near about 33% forest area falls under this category, यानी कि 33% के आसपास जो फॉरेस्ट एरिया हमारा वो इस कैटेगरी में आता है। Okay, and they are protected from further depletion. देखिए यहाँ पे कटिंग वगैरह तो होती है बट, uh, प्रॉपर प्लानिंग के साथ होती है, क्लियर। और थर्ड आ जाते हैं हमारे अनक्लास्ड फॉरेस्ट। अनक्लास्ड फॉरेस्ट हिंदी में कहेंगे अवर्गीकृत वन, मीन्स, uh, नियर अबाउट 15% के आसपास जो फॉरेस्ट है ये आते हैं अनक्लास्ड फॉरेस्ट कैटेगरी में। एंड इसमें कौन से आते हैं कि these are owned by the government and the private individuals too, यानी कि जैसे कहीं सड़क के किनारे या कहीं पे हो गए थोड़े बिखरे हुए से पेड़ होते हैं तो वो अनक्लास्ड में आएंगे। तो तीन कैटेगरी में उनको डिवाइड किया गया, reserve forest, these are the most important one and more than 50% forest falls under this category. उसके बाद आ जाएंगे protected forest, near about 33% forest है falls under this category and these are the second most important one and these are protected from the further depletion, कि और ज़्यादा उनका नुकसान ना हो तो उसके लिए उनको प्रोटेक्ट किया गया। और थर्ड आ जाएंगे unclassed forest and these are managed और maintained by the government, individuals and the local communities and near about 15% forest है वो फॉल्स अंडर दिस कैटेगरी, 15% के आसपास इस कैटेगरी में आते हैं। ओके, इतना सा ज़्यादा डीप नहीं आएगा ये आपका। उसके बाद सेकंड जो आपका क्वेश्चन रहेगा 2 एंड 3 मार्कर में वो रहेगा आपका forest plays a key role in the ecological system, highlight the value of the forest in our life. ये मैंने लैंग्वेज जो उठाई है वो आपके बोर्ड एग्जाम के क्वेश्चन पेपर से उठाई है। ऐसे ही इस, इस टाइप से भी इसकी लैंग्वेज थोड़ी सी चेंज हो सकती है कि why is it necessary to increase the area of forest in India, कि भारत में हमें फॉरेस्ट एरिया को बढ़ाना चाहिए, क्यों? यानी कि सीधे तौर पे कहें तो यहाँ पूछा जा रहा है कि भाई ये फॉरेस्ट है वो इतने इंपॉर्टेंट होते हैं, क्यों इंपॉर्टेंट होते हैं, कैसे इंपॉर्टेंट होते हैं। यानी जैसे आप सिक्स क्लास से फिफ्थ क्लास से पढ़ते आ रहे हो कि भाई वनों के लाभ क्या है, okay, what are the advantage of the forest, तो वही चीज़ यहाँ पे पूछी जा रही है कि how the forest are helpful to us and what are the advantage of the forest. तो देखिए सबसे पहले forest plays a key role in the ecological system. Ecological system की बात करें तो उसमें एक इंपॉर्टेंट की रोल प्ले करते हैं। ये जो इकोसिस्टम है उसका बैलेंस मेंटेन करते हैं, ये आप सभी को पता है, सी ओ टू, ऑक्सीजन, तो वो डिटेल में जाने की जरूरत नहीं, लेकिन इतना आप लिख सकते हो कि forest plays a key role in the ecological system and they maintain the balance of the ecosystem है, उसके बैलेंस को मेंटेन रखते हैं। सेकेंड है many forest dependent communities directly depend on them for food, drink, medicine, culture, spirituality etcetera. जो फॉरेस्ट बेस्ड कम्युनिटीज़ होती हैं, ओके, तो वो कम्युनिटीज़ होते हैं, वो दो, वो communities entirely depends on the forest area, वो कम्प्लीटली फॉरेस्ट के ऊपर ही डिपेंड करते हैं for their all type of the requirement. जितनी भी उनकी रिक्वायरमेंट होती है वो वहीं से पूरी होती है, तो उनके लिए तो एक अलग ही लेवल की इनकी इंपॉर्टेंस है। थर्ड, फॉरेस्ट प्रोवाइड्स अस टिम्बर, इससे हमें टिम्बर मिलता है। Forest also provides raw material for the forest based industries. जो फॉरेस्ट बेस्ड इंडस्ट्रीज होती है उनके लिए भी इम्पोर्टेंट होता है, जैसे पेपर इंडस्ट्री है, किसके ऊपर डिपेंड करती है, अपने रॉ मटेरियल के लिए फॉरेस्ट के ऊपर डिपेंड करती है। फिफ्थ और भी आप ऐड कर सकते हो, these are very helpful in bringing the rainfall, they maintain the temperature and these are helpful in controlling the flood, बाढ़ को रोक के रखते हैं। Okay, these are also very important in increasing the fertility of the soil, मिट्टी की जो फर्टिलिटी है वो भी इनसे बढ़ती है। मतलब ऐसे कुछ और पॉइंट्स भी ऐड किए जा सकते हैं कॉमन से जो भी आपको माइंड में आई। Now let's move to the next one. Next जो हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट में टू और थ्री मार्कर में क्वेश्चन रहेगा, ये हमारा what is Himalayan yew. Himalayan yew क्या है ये हमें बताना है। Okay, and why is it under great threat at present. Himalayan yew क्या है, देखिए बॉक्स में दिया गया, इसके बारे में इंफॉर्मेशन दी गई है आपके NCERT की बुक में, और ये अभी खतरे में है, थ्रेट में है। ऐसा क्यों हुआ है, क्या हुआ है? देखिए the Himalayan yew is a medicinal plant. सबसे पहले तो हमें याद रखना है कि it is a medicinal plant and which is found in the various parts of Himachal Pradesh and Arunachal Pradesh में ये मिलता है। Okay, so Himalayan yew is a medicinal plant and it is found in the various parts of the Himachal Pradesh and the Arunachal Pradesh. It is under great threat due to the over exploitation. Over exploitation इसका हो रहा है, कटाई बहुत ज़्यादा हो रही है, जिसके कारण ये खतरे में आ गए, यानी कि कम होता जा रहा है। A chemical compound called taxol is extracted from the bark, needles, twigs and roots of this tree. देखिए एक टैक्सोल होता है, एक कंपाउंड, केमिकल कंपाउंड होता है, वो इसके बार्क से, नीडल्स से, यानी कि हर इसके पार्ट से वो निकलता है। ओके, उसको कलेक्ट किया जाता है। And so it is now biggest selling anti cancer drug in the world. और ये सबसे ज़्यादा बिकने वाला anti cancer, anti cancer drug है वर्ल्ड में, और इसके कारण इसका ओवर एक्सप्लोटेशन हो रहा है, जिसके कारण एक थ्रेट क्रिएट हो गया। ओके, सो हिमालयन यू क्या है? Himalayan yew is a medicinal plant and which is found in the Himachal Pradesh and some parts of the Arunachal Pradesh. It is under great threat due to the over exploitation and a chemical compound called taxol is extracted from the various parts of this tree. अलग अलग पार्ट से उसको एक्सट्रैक्ट किया जाता है and this taxol is use to cure the cancer. Cancer को ठीक करने में इसको यूज़ किया जाता है and that's why it is being over exploited, इसलिए इसका ओवर एक्सप्लोइटेशन हो रहा है। तो ये इसके लिए खतरा है। तो एक एग्जाम्पल हमें दिया गया आपकी NCERT की बुक में। उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, फोर्थ क्वेश्चन दिया गया है। फोर्थ क्वेश्चन को देखिए, explain any two steps taken by the government to protect forest and wildlife resources. हमें कोई दो स्टेप्स बताने हैं जो इंडियन गवर्नमेंट ने उठाए हैं वाइल्ड लाइफ और फॉरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए। देखिए सबसे पहले government has established natural parks and the wildlife sanctuaries. देखिए सबसे पहले तो गवर्नमेंट ने काफ़ी सारे नेश-, जो नेचुरल पार्क है, नेशनल पार्क है, उनको सेटअप किया है। वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज है, बायोस्फीयर रिजर्व्स है, उनको एस्टेब्लिश किया। तो एक पहला कदम तो ये है। ओके, सेकेंड है, in 1972 Indian wildlife protection act was also implemented with various provisions of protecting habitats. कि 1972 में एक बड़ा, अ, मतलब कदम उठाया था इंडियन गवर्नमेंट ने, बड़ा स्टेप उठाया था, वो था कि Indian government implemented Indian wildlife protection act. Okay, Indian wildlife protection, protection act 1972 को इम्प्लीमेंट किया गया था with various provisions of protecting habitats. देखिए उसमें काफ़ी सारा किया गया था कि इस टाइप से ये चीज़, अ, सर्टेन थिंग्स को बैन कर दिया गया था। ओके, हंटिंग वगैरह को बैन कर दिया गया था, उससे पहले कुछ था ही नहीं। उसके बाद ये फिक्स कर दिया था कि अगर आप इस टाइप की चीज़ें करोगे तो ये चीज़ें इलीगल रहेगी। ओके, तो ये एक स्टेप उठाया था। उसके बाद Indian government has also launched special programme such as the project tiger, project elephant etcetera. उसके बाद, अ, कुछ ऐसे प्रोग्राम भी लॉन्च किए गए थे जो पर्टिकुलर स्पीसीज की बात करें तो उनके ऊपर फोकस थे। जैसे प्रोजेक्ट टाइगर की बात करें 1973 में इसको लॉन्च किया गया था। इन 1992 की बात करें तो उस वक्त प्रोजेक्ट एलिफेंट को लॉन्च किया गया था। तो ऐसे प्रोग्राम भी लॉन्च किए गए। इसके साथ साथ गवर्नमेंट, अ, जो है वो लोगों को अवेयर करने के लिए भी काफ़ी सारे प्रोग्राम को लॉन्च कर रही है। तो यानी कि ये सारी चीज़ें गवर्नमेंट की तरफ से उठाए गए कुछ स्टेप्स में आएगी। तो आपको ये बताना है कि government has established the national parks and the wildlife sanctuaries etcetera, bird sanctuary, wildlife sanctuary, biosphere reserve है, उनको सेटअप किया गया है। इसके साथ साथ 1972 में Indian wildlife protection act है उसको लॉन्च किया गया है। 1973 की बात करें प्रोजेक्ट टाइगर, 1992 प्रोजेक्ट एलिफेंट, यानी कि स्पेसिफिक प्रोग्राम भी लॉन्च किए गए। तो ये सब कुछ आपको यहाँ पे बताना है। उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन रहेगा यहाँ से मोस्ट इंपॉर्टेंट में जो आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, फिफ्थ क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है, analyse the involvement of different traditional communities to conserve their own natural habitats in India. देखिए ये जो क्वेश्चन है ये एक इंपॉर्टेंट सा क्वेश्चन है, ट्रिकी क्वेश्चन है। ये आपके एग्जाम में आने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे क्योंकि ये वैल्यू बेस्ड का क्वेश्चन भी बनता है और एक ऐसा क्वेश्चन बनता है जो स्टूडेंट्स के लिए जानना ज़रूरी होता है। ओके, तो यहाँ हमसे क्या पूछा गया, यहाँ पे हमें पूछा गया कि हमें बताना है, कुछ एग्जाम्पल्स देने कि कैसे जो ट्रेडिशनल कम्युनिटीज़ हैं वो जो नेचुरल हैबिटेट्स हैं, वाइल्ड लाइफ है, फॉरेस्ट है, उसके कंजर्वेशन में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही है। ओके, तो हमें एग्जाम्पल देने। तो first of all people of Sariska tiger reserves are fighting against mining. देखिए सरिस्का टाइगर रिजर्व्स है, वहाँ के लोग हैं वो माइनिंग के अगेंस्ट फाइट करें without the aid of the government, government की हेल्प के बिना। ओके, पहला एग्जाम्पल है। सेकेंड एग्जाम्पल है the villages of five Alwar district, the villages of five Alwar district declare Twelve hundred hectares as Bhairodev Dakau sanctuary. देखिए यहाँ पे पांच गांव है अलवर डिस्ट्रिक्ट के राजस्थान में, उन्होंने ट्वेल्व हंड्रेड हेक्टेयर्स जो लैंड है उसको भैरवदेव डाकव सेंचुरी डिक्लेयर कर दिया है। And there is a complete ban on the cutting of the trees and hunting etcetera के ऊपर कंप्लीट बैन लगा दिया automatically. Okay, there is no involvement of the government in this one, यहाँ पर भी गवर्नमेंट की कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है। उसके बाद थर्ड जो एग्जाम्पल देंगे, people involve in Chipko movement resisted deforestation. जैसे पीपल है, they launch the Chipko movement and it was against the deforestation. जो पेड़ों को काटा जा रहा था उसके अगेंस्ट उन्होंने चिपको, चिपको मूवमेंट है उसको लॉन्च किया था। तो ये भी एक कम्युनिटी इन्वॉल्वमेंट का एग्जाम्पल रहेगा। उसके बाद नेक्स्ट है Bishnois of Rajasthan and Haryana are well known for their love for environment. इनके बारे में आपने न्यूज़पेपर वगैरह में सुना होगा। ये जो कम्युनिटी है ना पेड़ों को काटती है ना किसी भी टाइप की हंटिंग को अलाउ करती है। तो इनके आसपास के जहाँ पर भी गांव मिलते हैं तो उनके आसपास आपको नेचुरली वाइल्ड लाइफ है वो मिल जाएगी। ओके, तो ये कुछ एग्जाम्पल्स रहेंगे। उसके बाद हम मूव करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो ये हमने डिस्कस किए थे जो इस चैप्टर के, जो डिस्कस करें इस चैप्टर के मोस्ट इंपॉर्टेंट टू और थ्री मार्कर क्वेश्चन। इसमें देखिए लास्ट क्वेश्चन रहेगा टू और थ्री मार्कर में, वह list any three examples of environmental degradation that you may have observed around you. कि हमें क्या बताना है कि list any three examples of environmental degradation. Degradation के हमें एग्जाम्पल देने हैं। डिग्रेडेशन का मतलब होता है किसी भी क्वालिटी में कमी आना, यानी कि इसको हिंदी में बोलते हैं अवनयन। ओके, तो हमें बताना है कि इन्वायरमेंटल पॉल्यूशन के इन्वायरमेंट जहाँ पर उसके हालात ख़राब हो रहे हैं उसके तीन एग्जाम्पल आपको देने हैं जो आसपास आपने ऑब्जर्व किए हों। तो ये एक वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन है आपका। तो देखिए फर्स्ट है polluted air and water, industries and vehicles release harmful gases and chemicals which are responsible for the degradation of the water and the air. यानी कि जो रिस्पॉन्सिबल है एयर पॉल्यूशन और वाटर पॉल्यूशन के, तो ये हमने देखा है। ओके, पॉल्यूशन, एयर पॉल्यूशन भी देखा हमने, वाटर पॉल्यूशन भी देखा। Industries and vehicles release harmful gases and chemicals which are responsible for the air pollution as well as for the water pollution. Second example हम देंगे जो हमने आसपास देखा, लैंड डिग्रेडेशन के भी आपने देखे होंगे। Over use of the fertiliser and chemicals have resulted in the land degradation. देखिए ओवर यूज किया जा रहा है फर्टिलाइजर्स का, केमिकल्स का, पेस्टिसाइड्स का, एंड उसका रिजल्ट निकला है लैंड डिग्रेडेशन। तो ये भी आपने देखा, तो ये आप एग्जांपल दे सकते हो। थर्ड एग्जांपल रहेगा loss of biodiversity, habitat destructions and hunting has led to the decline in biodiversity. Biodiversity भी अगर आप देखोगे तो वो भी कम होती जा रही है। आसपास जो कुछ पक्षी दिखाई देते थे, घर वाले आपको बताएंगे, वो चीज़ें अब नहीं दिखाई देती। ओके, तो ये कुछ एग्जाम्पल्स आप यहाँ पे दोगे। तो ये रहेंगे इस चैप्टर के most important two and three mark question. Now let's move to the next segment, और इसमें हम डिस्कस करेंगे इस चैप्टर के Most important long answer type questions. देखिए ये जो लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है, फाइव मार्कर क्वेश्चन है, that can be asked into two और थ्री मार्कर में भी इनको पूछा जा सकता है। तो इसमें देखिए फर्स्ट हमारा क्वेश्चन रहेगा, mention any five factors which have led to the decline of India's biodiversity. यानी कि हमें पांच कारण बताने हैं जिसके कारण इंडिया की बायोडाइवर्सिटी है वो सिकुड़ गई है, ओके, नेगेटिवली जिसको अफेक्ट किया है। तो इसमें देखिए सबसे पहले over population, our population is in is increasing day by day. अभी की बात करें तो हम चाइना को पीछे छोड़ चुके हैं। Every sixth person is Indian. अगर लाइन बना दी जाए तो हर छठा व्यक्ति भारतीय निकलेगा, ओके। और ये जो पॉपुलेशन है, अगर हम बात करें बड़े देशों की अगर हम बात करें तो उसमें जो डेंसिटी है, पॉपुलेशन डेंसिटी है, तो हम बांग्लादेश, जापान के बाद थर्ड नंबर पे आ रहे हैं। चाइना से तीन गुना ज़्यादा समस्या अपने यहाँ पे। And this has led the pressure on our resources. इससे क्या हुआ कि हमारे resources के ऊपर प्रेशर बढ़ा है, increase the pressure on the resources, और उससे क्या हुआ है, इससे बायोडाइवर्सिटी है उसके ऊपर भी प्रेशर बढ़ा है और वो सिकुड़ गए, जैसे हमने पेड़ों को काटना शुरू कर दिया, ओके। एक और चीज़ भी है कि over population means just doesn't mean that ज़्यादा लोग, इसका मतलब है ज़्यादा पेट भी, भूख लगेगी ना तो हमें खाने के लिए भी ज़्यादा चाहिए। और इस चक्कर में भी हमने जो नॉन एग्रीकल्चर लैंड थी उसको एग्रीकल्चर लैंड में कन्वर्ट कर दिया और पेड़ों को साफ करते गए। तो एक तो ये असर है, यानी कि सबसे इंपॉर्टेंट जो फैक्टर है that is responsible for the decline of the Indian biodiversity is the over population. Second one is the habitat destruction. Habitat destructions की अगर बात करें तो वो कैसे डिस्ट्रॉय हुआ है, तो उसका पीछे भी यही है कि over population, expansion of the urban areas and the setting up of the industries. तो ये जो हमने इंडस्ट्रीज़ को सेटअप किया है, अर्बनाइजेशन होता जा रहा है, उस चक्कर में भी हमने पेड़ों को काट डाला है। और जब हमने हैबिटेट, जो नेचुरल हैबिटेट है, अगर वहाँ पे उनको साफ कर दे, it means that naturally हम डायरेक्टली किसको अफेक्ट करें, हम वाइल्ड लाइफ को भी अफेक्ट करें। उसके बाद हंटिंग, शिकार जो किया जा रहा है उससे भी वाइल्ड लाइफ है, बायोडाइवर्सिटी है वो अफेक्ट हुई है। पोचिंग, जो अवैध शिकार किया जा रहा है, over exploitation of the resources, resources को यूज़ करना that's okay, but we are over using these resources, उनको हम ओवर यूज़ करें एंड इससे भी हमारे यहाँ पे बायोडाइवर्सिटी है उसको नेगेटिव इफेक्ट किया गया है। उसके बाद है इन्वायरमेंटल पॉल्यूशन, इसके लिए भी अलग अलग फैक्टर रिस्पॉन्सिबल हैं, तो ये भी आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हो। Forest fire that is a natural cause, ये भी यहाँ पे मेंशन कर सकते हो। यानी कि वो कुछ रीज़न है, आ, कुछ कॉजेज़ है जिसके कारण बायोडाइवर्सिटी है वो कम होती जा रही है इंडिया में। उसके बाद नेक्स्ट जो आपका सेकंड क्वेश्चन यहाँ से बनेगा लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन में, that is describe the five method of forest conservation. Forest conservation के फाइव मेथड हमें बताने। फर्स्ट है the trees cutting, the trees cutting should be restricted and must be done in a planned way. जो पेड़ों को हम काट रहे हैं it should be restricted, open नहीं होने चाहिए, and it must be in a planned way, एक प्लानिंग के साथ होनी चाहिए। जैसे प्लानिंग के साथ कैसे होगी, जैसे आपने क्लास नाइन्थ में हिस्ट्री में पढ़ा था, साइंटिफिक फॉरेस्ट्री हमने पढ़ा था कि पेड़ों को अगर काटा जा रहा है तो उतने ही पेड़ों को लगाया जाए, एक प्रॉपर वे से एक प्लानिंग होनी चाहिए कि नेक्स्ट फाइव ईयर में फाइव ईयर्स में हम कहाँ पे काटने वाले हैं और कहाँ पे हम लगाने वाले हैं। Okay, so the trees cutting should be restricted and must be done in planned way में होनी चाहिए। Second, a fresh reforestation programme should be started. Fresh एक रिफॉरेस्टेशन प्रोग्राम है वो लॉन्च किया जाना चाहिए, पेड़ों को लगाया जाना चाहिए एंड उसके लिए कम्युनिटी की इन्वॉल्वमेंट है वो इंपॉर्टेंट रहेगी। थर्ड है scientific method to be adopted to control forest fire. Forest fire है वो भी एक बड़ा कोज है for the depletion of the biodiversity, तो उसके लिए भी साइंटिफिक मेथड है वो यूज़ किए जाएँ। Special programmes like the Van Mahotsav should be launched on grand scale, कि बड़े लेवल पे जो प्रोग्राम जैसे वन महोत्सव है, इस टाइप के प्रोग्राम जिसमें कम्युनिटी की इन्वॉल्वमेंट ज़्यादा होती है, it should be launched at a grand scale के ऊपर इसको लॉन्च किया जाए। उसके बाद है forest conservation act 1980 should be strictly implemented to check deforestation. जैसे हमारे पास एक्ट तो है फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट 1980, लेकिन इसको ढंग से इंप्लीमेंट नहीं किया जा रहा है, इसको प्रॉपरली इंप्लीमेंट किया जाए so that we can control the deforestation को हम कंट्रोल कर पाएँ। ओके, तो ये था आपका चैप्टर जो ईजी है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, फिर भी जितने भी आपके Most Important Questions बनते हैं वो सब कुछ हमने यहाँ पे डिस्कस किया। अगर आपका कोई और डाउट रहता है, क्वेश्चन है, कुछ कहना चाहते हो, कुछ डिस्कस करना चाहते हो, कुछ सजेशन देना चाहते हो, तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हो। इसके साथ साथ आप कनेक्ट हो सकते हो, टेलीग्राम के ऊपर भी जुड़ सकते हो, Geography Guru आपको सर्च करना है तो चैनल आपको मिल जाएगा, इंस्टाग्राम पे भी आप हमसे जुड़ सकते हो। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day.